नरेंद्र मोदी की सरकार वक्फ में सुधार के लिए, पारदर्शिता लाने के लिए विधेयक लेकर क्या आई, राजनीति में कोहराम मच गया, हंगामा। कहा जा रहा है कि ये इस्लाम पर हमला है, मुसलमानों की आज़ादी छीनी जा रही है, उनके धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप किया जा रहा है। जबकि सरकार ने कहा कि किसी के धार्मिक मामलों में कोई हस्तक्षेप नहीं। वक्फ की जो मौजूदा व्यवस्था है जिसमें तमाम छेद हैं, तमाम कमियां हैं, उनको दुरुस्त करने का काम है। और ये वही कमियां हैं जिनकी ओर पूर्व में भारत के संसद की ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जेपीसी इंगित कर चुकी और जिनकी ओर इशारा सच्चर कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में भी किया है कि वक्फ की स्थिति क्यों खराब है, उसके पीछे क्या वहां क्या अंधेरगर्दी है जिसको सुधारा जाना चाहिए। अब सुधारने की नौबत जब आई, विधेयक आया तो हंगामा। लेकिन मजे की बात यह है कि ये हंगामा क्यों बरपा है? गरीब को ना आगे रख के हंगामा किया जा रहा है कि भाई वक्फ से गरीबों का काम चलता है, जबकि जमीनी सच्चाई इसके विरुद्ध है। गरीब तो किनारे है, वक्फ का खेल बड़ा है, बड़े लोगों के बीच में है। 9 लाख एकड़ जमीन है। सेना और रेलवे के बाद भारत में सबसे ज्यादा बड़ा लैंड बैंक वक्फ के पास है। मुसलमानों में जो गरीबी है, जो अशिक्षा है, जो संकट है, तलाकशुदा महिलाओं की जो स्थितियां हैं, अगर वक्फ के जरिए इन सब की मदद हो रही होती तो इतने संपन्न वक्फ होने के बाद मुसलमानों की ये परिस्थिति क्यों रहती देश में? हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। जब 9 लाख एकड़ से ज्यादा जमीन आपके पास है और बेशकीमती जमीनें हैं, बेशकीमती इमारतें हैं, तो फिर तो मुसलमानों को न दरिद्र रहना चाहिए था, न बेरोजगार रहना चाहिए था, न उनकी परित्यक्ता और विधवाओं को दर दर की ठोकरें खाने के लिए मजबूर होना चाहिए था। फिर तो वक्फ से सबकी जय जय होती, सरसब्ज होता गरीब मुसलमान, लेकिन हुआ नहीं। इसका मतलब वक्फ की मलाई कहीं और जा रही थी। अब उसी वक्फ की मलाई जिन रास्तों पर जा रही है उन्हीं में ईंटा लगाने का काम मोदी सरकार कर रही है ये बिल लाके, इसीलिए बवाल है बिल पर, इसीलिए हंगामा है। भाई आप मलाई रोकोगे तो बवाल होगा। 6 अगस्त 1992 को अयोध्या में विवादित ढांचा ढहा, नरसिंह राव की सरकार दबाव में आई, मुसलमानों की नाराजगी उसको झेलनी पड़ी। तो उन्होंने कहा कि भाई चलो ये कर्ज उतारने जैसी बात कि अयोध्या पे आप हमसे नाराज हो तो चलो वक्फ बोर्ड को जिल्ले इलाही मां बदौलत मुगल आजम बनाए देते हैं, अपना रुमाल जहां रख देंगे वही जमीन उनकी हो जाएगी, फिर उसकी कोई सुनवाई नहीं होगी, कोई मुकदमा नहीं होगा, फाइनल, फुल एंड फाइनल। वक्फ जहां चाहे वहां हाहाकार मचा दे। सारा कुछ शक्तियां लाके उन्होंने वक्फ के झोले में डाल दी नरसिंह राव ने। हालांकि मुसलमान उनसे खुश तब भी नहीं हुआ, लेकिन राव साहब ने अपनी तरफ से सारा एहसान उतार दिया। और उसके बाद जो थोड़ी बहुत कसर बची थी वो 2013 में मनमोहन सिंह की सरकार कर गई। न खाता ना वही, जो वक्फ कहे वही सही। अब उस पर हंगामा मच गया जब संशोधन ला दिया मोदी की सरकार ने। अब तो लगा कि भैया पोल खुल जाएगी, लिखित में वक्फनामा होना चाहिए, मौखिक नहीं चलेगा। उनका सर्वे होगा वक्फ की प्रॉपर्टीज का, उनके कागजातों की लिस्टिंग होगी, डीएम के यहां वक्फ के प्रॉपर्टी का पंजीकरण होगा, विवाद होगा तो कोर्ट जा सकता है व्यक्ति, हाई कोर्ट जाएगा। ये जरूरी ये नहीं कि वक्फ कब से विवाद और वक्फ वाले ही सुनवाई कर दें ना। इस ढंग के जब बदलाव की बात आई है तो बहुतों का मुंह सूख गया। और दूसरी एक समस्या ये कि आज जो लोकसभा में विरोध हुआ और उस विरोध में एक पीड़ा भी छुपी हुई थी, एक नाकामी भी छुपी हुई थी विपक्ष की ओर से। विपक्ष को लग रहा था कि चंद्रबाबू नायडू और नीतीश बाबू यानी टीडीपी और जेडीयू, ये दोनों पार्टियां मोदी को इस बात की अनुमति नहीं देंगी कि वक्फ में सुधार के लिए आप संशोधन बिल लाओ ना। उनको लग रहा था, इसीलिए आपने देखा होगा बार बार वो इस यही कहते थे, टीडीपी से पूछ लिया, जेडीयू से पूछ लिया। लेकिन लोकसभा में आज जब चर्चा शुरू हुई तो इन दोनों दलों ने हाथ उठाकर इस विधेयक का समर्थन कर दिया। विपक्ष वहीं से सांसद में आ गया, उसकी उम्मीदों पर तुषारापात हो गया, वज्राघात हो गया, वज्रपात हो गया।
उनको लगा कि ये तो राजनीतिक वैधव्य हो गया, आप कहां जाएंगे। उनको लग रहा था कि नायडू और नीतीश अगर अड़ जाए तो मोदी सरकार की फजीहत कराने का अवसर मिलेगा, लेकिन वैसा नहीं हुआ। और शाम होते होते सरकार ने फिर निर्णय किया कि इस बिल को और ज़्यादा व्यापक चर्चा परिचर्चा के लिए संसद की संयुक्त समिति के पास भेज दिया जाए, ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी यानी जेपीसी के पास। अब इस पर तो किसी को ऐतराज हो नहीं सकता। और ज़्यादा चर्चा के लिए और ज़्यादा विमर्श के लिए ये विधेयक अब सर्वदलीय संयुक्त समिति के पास जाएगा संसद की, जिसमें सब दलों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। एक लोकतांत्रिक ढंग से चर्चा हो जाएगी इस पर, और फिर जेपीसी की जो रिपोर्ट आएगी उसको आधार बनाकर फिर सरकार इस मौजूदा विधेयक में फेरबदल कर लेगी, ताकि जब दोबारा विधेयक संसद के पटल पर आए, लोकसभा के पटल पर आए, तो वो सर्वसम्मत हो, सर्वसमावेशी हो। लेकिन मूल स्वर इस विधेयक का वही रहेगा, वक्फ को पारदर्शी बनाना, प्रामाणिक बनाना, और वहां मनमर्जियां और खुदगर्जियां, इन दोनों पर विराम लगाना। मनमर्जियां और खुदगर्जियां। वक्फ गरीब मुसलमान की बेहतरी के लिए उपयोग में आए तो सिर माथे, और वक्फ से साधन संपन्न दबंग रसूख वाले मुसलमान लोग लाभ उठाएं, अपनी अपनी तिजोरियां भरें, तो वक्फ अपने उद्देश्य से भटक रहा है। इसलिए फिर उसके लिए व्यवस्था पारदर्शी होनी चाहिए। और एक सवाल और भी देश में उठ रहा है कि बड़े हिंदू मंदिरों और मठों पर अधिकांश पर सरकार का नियंत्रण है। सरकार वहां की आय सरकार के खाते में जाती है, यानी हिंदू मठ मंदिर सरकार के नियंत्रण में चलेंगे और इस्लामिक धार्मिक केंद्र, मस्जिद, दरगाह, इबादतगाह, इस तरह की जो चीजें हैं, ईदगाह, वो सब सरकार उनसे दूर रहेगी, उधर नहीं झांकेगी, चर्च में भी नहीं झांकेगी, एसजीपीसी में भी नहीं झांकेगी, केवल मंदिरों में ही सरकार का डंडा चलेगा। एक प्रश्न खड़ा होता था बार बार, एक धार्मिक व्यवस्था के मद्देनजर ये अलग अलग कानून क्यों कैसे हो सकते हैं, अलग अलग दृष्टिकोण कैसे हो सकते हैं। इसीलिए देश भर में तमाम स्थानों से मांग अब उठती है कि हिंदू मंदिरों को क्यों न सरकारी नियंत्रण में क्यों रखा जाए, उनको सरकारी नियंत्रण से मुक्त क्यों नहीं किया जाए।
ये एक इसका दूसरा डायमेंशन है, लेकिन ये विषय बड़ा है। और विपक्ष को जब ये बिल जेपीसी को चला जाए, ऐसी लोकसभा में ऐसा प्रस्ताव मंत्री किरण रिजिजू ने रख दिया, तो शायद विपक्ष को लगा होगा कि चलो अब हम जीत गए। हालांकि संख्या के आधार पर विपक्ष सत्ता पक्ष को कहीं भी इस बात के लिए मजबूर नहीं कर सकता था, लेकिन बेहतर विचार विमर्श और बेहतर लोकतांत्रिक व्यवस्था बनी रहे उसके लिए सरकार ने फैसला किया कि चलो विधेयक को भेज देते हैं पार्लियामेंट जेपीसी के पास। अब उसको अपनी विजय बताने की जो कोशिश कर रहे हैं विपक्षी दल, वो हास्यास्पद है। विपक्षी दलों के सपने तो तभी चूर चूर हो गए थे, ध्वस्तीभूत हो गए थे, जब लोकसभा में जनता दल यूनाइटेड और तेलुगु देशम दोनों ने इस बिल का, विधेयक का समर्थन करने का ऐलान कर दिया। चलिए अब चर्चा पर चलते हैं और मेहमानों से आपका परिचय कराते हैं। कौशलकांत मिश्रा जी हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, कौशल जी का स्वागत है। मोहम्मद आजम खान साहब हैं, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता, आजम खान साहब का स्वागत है। मौलाना नदीमुद्दीन साहब हैं, अध्यक्ष हैं उलेमा काउंसिल के, मौलाना साहब का स्वागत है। मनीष अग्रवाल, राजनीतिक विश्लेषक, मनीष जी का बहुत बहुत स्वागत। मौलाना साहब, आपसे बात शुरू करूंगा। वक्फ बोर्ड ट्रांसपेरेंट हो और जो वक्फ का मूल स्वर था, लक्ष्य था कि गरीब मुसलमानों की बेहतरी के लिए वक्फ की संपत्तियों का उपयोग हो, जो मैं समझता हूं, ठीक, और प्रैक्टिस में दूसरी चीजें देखने को आ रही थी। तो वक्फ के चाल ढाल को सुधारने के लिए जो सिफारिश पहले संसद ने की थी, वो जेपीसी ने और सच्चर कमेटी में जो कहे गए, लिखा पड़ी हुई, उनको ध्यान में रख के एक बिल आ गया। तो इस बिल को फिर ये बताने की कोशिश क्यों हो रही है कि ये मजहब के खिलाफ है, ये मुसलमान की आज़ादी के खिलाफ है, उसकी धार्मिक स्वतंत्रता में दखलंदाजी है? मौलाना साहब
जी जी जी। पढ़ी नमाज जनाजा की मेरी गैरों ने, पढ़ी नमाज जनाजा की मेरी गैरों ने, मरा था जिनके लिए वो रहे वजू करते। 9 लाख एकड़ जैसा कि आपने बताया है।
जी,
सबसे पहले वक्फ है क्या? ये अरबी का शब्द है जिसको कहते हैं डोनेट करना, डोनेशन, डोनेट करना। सबसे पहले मदीना में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाग को वक्फ किया था, जिसका इनकम मदीना के गरीब मुसलमानों को दिया जाता था। और हैदराबाद में भी एक मदीना बिल्डिंग बनी थी जिसका पैसा उस जमाने में सऊदी अरब को जाता था। देखिए, सवाल ये है कि 8 लाख 9 एकड़ जमीन है। आज मोदी अगर बिल लेकर के आए हैं तो इसके असल जिम्मेदार सो कॉल्ड मुसलमानों के वो लोग हैं, मौलवी, मुल्ला, एमपी, जिन्होंने वक्फ को धड़ल्ले से अपने बाप दादा की जागीर समझ करके हड़प लिया और माला माल हो गए और मुसलमानों को कंगाल कर दिया। लाल किशोर आडवाणी जी जब गृह मंत्री थे तो पार्लियामेंट में उन्होंने एक भाषण दिया था कि मुसलमानों की अगर वक्फ जमीन उनको दे दी जाए तो मुसलमान कभी गरीब रहेगा नहीं। मगर कि मोदी सरकार के मंचे पर एक सवाल है, सवाल उठ रहा है कि ये लैंड क्या करेगी। आप कह रहे हैं कि हम गैर मुस्लिम को लाएंगे। शरीयत के अंदर ये मुसलमानों की जमीन दी हुई मुसलमानों पे ही खर्च होगी, गैर मुस्लिम के अंदर इसकी एंट्री नहीं है। और मंशा वक्फ है कि आप किसको मुसलमान को देंगे, जिस कम्युनिटी में वो खर्च होगा, ये मंशा एक बात है। दूसरी बात ये है कि मोदी सरकार बेदार हुई, मोदी सरकार जागी है, उसका क्या मंशा है? रिफॉर्म करना। आप कहते हैं कि डीएम तय करेगा या डीएम को पावर दिया जाएगा। वक्फ बोर्ड के पास तो ऐसे भी पावर नहीं, 54 का एक्ट है, 95 है, 2013 है, संशोधन होते रहा। मगर अगर इस एक्ट से मुसलमानों को कुछ फायदा होगा तो देखने की बात है। मगर मुझे लगता है कि मोदी सरकार का मंशा या सही नहीं है। शायद मुझे लग रहा है कि मोदी सरकार ने मुसलमानों से पॉलिटिकल इंतकाम ले रही कि मुसलमानों ने भाजपा को सपोर्ट नहीं किया है। अगर रिफॉर्म होता है तो मुझे लगता है कि मुसलमानों को फायदा मिलेगा।
ठीक ठीक है मौलाना साहब जी,
मगर मुसलमानों के बड़े बड़े दलाल, हराम खोर, मैं कहता हूं हराम खोर, ये दलालों ने आज इस मोड़ पर हमारी कम्युनिटी को ला दिया कि सरकार को इसमें हस्तक्षेप करना पड़ रहा।
ठीक ठीक है मौलाना साहब, मैं दो बातें कहूंगा, फिर मनीष जी से एक टिप्पणी लूंगा, फिर भाजपा और कांग्रेस के पास, भाजपा और सपा के पास जाऊंगा। अव्वल तो मैं तो बहुत कम पढ़ा लिखा आदमी, मैं तो मूल बात पकड़ता हूं, बाकी ज़्यादा दिमाग नहीं लगाता। 9 लाख एकड़ जमीन और उससे पैदा होने वाले पैसे को मुसलमान के गरीबी में बांट दिया गया होता तो मैं पत्रकारिता छोड़ दूं अगर देश में एक भी मुसलमान गरीब रह जाता। क्या
सही, बिल्कुल सही।
अजब ड्रामा फैलाए हुए हो सब लोग मिलके यार, तमाशा बना के रख दिया मुल्क को। एक भी मुस्लिम विधवा बहन सड़क पर नहीं, मजलूमियत के दिन नहीं गुजार रही होती, इसीलिए ना वक्फ है। मैं अरबी तो नहीं जानता लेकिन सामान्य समझ है, वक्फ इसीलिए है ना। एक भी मुसलमान का बच्चा बिना अच्छे स्कूल में पढ़े नहीं रहता। ये वक्फ का पैसा जा कहां रहा है? ये दूध की नदियां बह रही हैं ना, इनमें पाइप किसने लगा के अपने घर में ले गया नदियों को? अब वो पाइप रोक रहे हैं, उसमें प्रतिबंध लगा रहे हैं, तो बवाले आजम हो रहा है।
बोले ना जी, मौलाना साहब ने कहा कि इसमें गैर मजहब के लोग, अभी तो ये कहीं लिखा, डॉक्टर ने लिख के बताया नहीं गैर मजहब के लोग आएंगे, बिल में भी नहीं लिखा ऐसा कहीं। कोई मेरे पास बिल की कॉपी है कि जिसमें लिखा हो गैर मजहब के लोग ही अब वक्फ चलाएंगे, ऐसा किसी ने नहीं कहा। लेकिन एक बात विनम्रता से कहूं, नपना बराबर रखना होगा मौलाना साहब, और आजम खान साहब से भी कह रहा हूं, क्यों पूछिए क्यों, इसलिए नपना बराबर रखना होगा। 4,500 से ज़्यादा बड़े और मध्यम मंदिरों और मठों पर सरकार का नियंत्रण है भारत में, और उनसे अरबों खरबों रुपए की आय प्राप्त होती है। क्या वो आय जब जाती है सरकारी खजाने में तो फिर वो मुस्लिम के बच्चे की स्कॉलरशिप में भी जाती है और दलित के बच्चे की स्कॉलरशिप में भी जाती है, जाती है ना। मुसलमान के इलाके में भी हैंडपंप लगता है उसी पैसे से लगता है ना। क्या ये बात कभी उठी? क्या किसी बात करते हैं आप लोग? क्या कहीं और सातवें आसमान से वक्फ की जमीन लेके आए थे लोग? अरे इसी मुल्क की जमीन है भाई मेरे। बोले ना इधर कोई नहीं देखेगा। बोले क्यों? बोले वक्फ की जमीन है। अरे कोई तोप है क्या? ये बाबर लेके आया था घोड़े पर रख के वक्फ की जमीन। किसी ने नहीं कहा कि बाबा विश्वनाथ का मंदिर है, वह सरकारी अधिकारी मौजूद रहता है और सरकार चलाती है मंदिर। उसका पैसा बनारस में भी लग रहा होगा तो वहां मुसलमान नहीं है क्या? है ना मौलाना साहब? क्या कभी कहा कि ये हिंदू धर्म के पैसे से बना हुआ रोड है, इस पर मुसलमान नहीं चलेगा? गजब बात है। हम अपना टिफिन छुपा के रखेंगे और दूसरे के टिफिन में कहेंगे सब लोग मिल भाईचारा बनाओ। ऐसा तो नहीं चलेगा ना। टिफिन तो दोनों खोलेंगे टेबल पे, एक भाई एक चारा ही नहीं चलेगा भैया। अपराध करे हमारा वक्फ है, बोले इधर देखना नहीं, हाँ देख लिया तो दंगा हो जाएगा। और बाकी सब में संविधान चलाओ भाई। और एक अरशद मदनी ने कहा, मनीष अग्रवाल, कि ये शरीयत पर हमला है, शरिया पर हमला है। क्या कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने कहा ये संविधान पर हमला है? मैं आपसे जानना चाह रहा हूं, क्या संविधान और शरिया एक ही है?
क्योंकि ऐसा तो मैं मान नहीं सकता कि मुस्लिम इशू पर सपा को और कांग्रेस को ज्ञान कम हो क्या, और अरशद मदनी का भी ज्ञान कम नहीं, उनकी भी उम्र हो गई 90 साल, क्या जमात इस्लामी चला ही रहे, इतना बड़ा संगठन, चाचा भतीजे मिल गए, महमूद मदनी और अरशद मदनी मौलाना साहब तो जानते ही हैं क्या। हाँ, वो लोग कितने बड़े मजलूम है ये भी हमको पता है क्या, कितना गुर्बत है उनके पास वो जानते हैं। तो ये मैं समझ नहीं पा रहा, मैं इसी चिंतन में लगा था कि क्या संविधान का नाम शरिया हो गया और शरिया का नाम संविधान। तो ऐसा कोई प्रिंट में नई कॉपी आई नहीं अभी मनीष जी।
अमिताभ जी, अगर संविधान और शरिया इन लोगों को लगता है ये कैसे नाम है, ये एक ही नाम है, तो जब इन्हें हक मांगने का समय आता है तो ये संविधान मांगते हैं, और जब इन्हें मुस्लिम वोट चाहिए होता है तो ये शरिया पे जाते हैं। अगर बीजेपी ने ट्रिपल तलाक का फैसला करा तो क्या वो वोट के लिए करा था? क्या इस इलेक्शन में ये कह सकते हैं कि बीजेपी को उससे वोट मिला? नहीं, वोट के लिए नहीं था। अगर देश में कुछ ऐसा हो रहा है जिसमें सुधार की आवश्यकता है, चाहे वो किसी भी जाति किसी भी धर्म के लिए हो, तो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट का ये फर्ज होता है कि वो उन चीज़ों को ठीक करे। कुछ चीज़ों में देर हो सकती है, कुछ को जल्दी ठीक कर सकती है, वो सरकार की अपनी समय की प्रणाली है। अगर देश में कोई वक्फ नाम की संस्था चल रही है तो ये कैसे हो सकता है कि वो देश के कानून को आंसरेबल नहीं है, उसके कोई अकाउंट्स नहीं देख सकता, उसकी कोई जांच नहीं कर सकता, उसमें कोई सरकार की तरफ से सदस्य नहीं बन सकता, उसके बेनिफिट्स को कोई एनालाइज नहीं कर सकता, उनसे कोई कोई चीज़ नहीं पूछ सकता। जबकि रेलवे और सेना के बाद देश में सबसे ज़्यादा ज़मीन उन पे है, उनका कोई ऑडिट नहीं होगा, वो उस पैसे का क्या यूज़ करते हैं ये वो नहीं बताएंगे। फिगर्स ये कहते हैं कि 200 करोड़ की आय है, इतने बड़े साम्राज्य से कैसे ये आय है? ये सब चीज़ें देश में नहीं होनी चाहिए, पारदर्शिता होनी चाहिए। जैसे सारे मंदिरों में पारदर्शिता है, सरकार में पारदर्शिता है। बार बार विपक्ष ये कहता है, आज आप देखिए ये बिल जेपीसी को भेज दिया गया, विपक्ष ये कह सकता है ये उसकी जीत है, लेकिन क्या इसके डिस्कशन से और पारदर्शिता नहीं आएगी? कुछ पॉइंट छूट रहे होंगे तो वो ऐड होंगे, बिल और स्ट्रांग होके आएगा। तो सरकार की हर नीति का जाति के विरोध में विरोध करना कि इस जाति के लिए उस जाति के लिए, मुझे लगता है देश के लिए उचित नहीं है।
जी
जितनी भी संस्थाएं देश में काम कर रही हैं, सब देश की न्यायपालिका को और देश की सरकार को अकाउंटेबल हैं। उन्हें समय समय पे उन जांचों से गुजरना होगा जिससे उनकी विश्वसनीयता बनी रहे। उनके पास अगर जनता के फंड्स आ रहे हैं तो उन्हें यह बताना पड़ेगा कि इसमें जनता के लिए क्या उपयोग हो रहा है। अगर सरकार 4 करोड़ आवास देने का वादा करती है, 3 करोड़ आवास देती है, तो क्या सरकार ये पूछती है कि ये किस जाति को आवास मिल रहे हैं, किस वर्ग को आवास मिल रहे हैं?
जो लोग अप्लाई करते हैं, जो लोग एलिजिबल हैं, उन्हें ये आवास मिलते हैं। इसी प्रकार से अगर वक्फ की संपत्तियों में कोई रेगुलेशन की जरूरत है, जैसे अभी मौलाना जी कह रहे थे कि सही लोगों पे ये पैसा नहीं पहुंच रहा, तो कैसे पहुंचेगा? जब सरकार एक्शन लेगी, कानून में बदलाव करेगी, जांच करेगी, सही लोगों तक इसका बेनिफिट पहुंचाएगी, यही सरकार का उद्देश्य है। आप उसको वोट बैंक की नीयत से, किसी धर्म से, किसी जाति विशेष से जोड़ते हैं, ये पॉलिटिकल पार्टी इसका अपना विवेकाधिकार है, लेकिन जनता इसे समझ रही है और मुझे लगता है जब ये बिल लागू होगा तो मुस्लिम जनता इससे बहुत ज्यादा खुश होगी।
ठीक जी जी। मोहम्मद आजम खान साहब,
जी।
मैं एक सामान्य व्यक्ति के तौर पर ही समझने की कोशिश कर रहा हूं कि 9 लाख एकड़ ज़मीन किसी भी वेल्थ मैनेजमेंट करने वाली इंटरनेशनल एजेंसी को अगर हम दे दें क्या, तो भारत में जितने गरीब मुसलमान हैं ना, सब अमीर हो जाएंगे, सबका जीवन सुखी हो जाएगा, उतना रिटर्न उससे आने लगेगा। नहीं, हंगामा किस बात पर है? ये एक मिनट रुक जाओ, बात तो आ जाए पूरी। निजामुद्दीन औलिया जाइए, ठीक, वहां जो करता धरता है उनका रंग भारत के गरीब मुसलमान से नहीं मिलता, उनकी देह की खुशबू भारत के गरीब मुसलमान से नहीं मिलती। अजमेर शरीफ चले जाइए, वहां जो करता धरता है उनकी शक्ल मिलती है जुम्मन से? नहीं। उनके रंग मिलते हैं शरीर के? नहीं। कौन लोग कब्जा किए हैं भाई? और जुम्मन वहीं खड़ा है, उसको एक कटोरी बिरयानी मिल जाए इतने बहुत है उसके लिए, मजार के बाहर, दरगाह के बाहर। और जो दरगाह के अंदर है उनका जलवा बढ़ता जा रहा है अल्लाह के फजल से, गाड़ियां मर्सिडीज और पजारो होती जा रही हैं। इसके लिए खोला गया है ये वक्फ। आजम खान साहब
अमिताभ जी, पहली बात तो आप जो कह रहे हैं 9 एकड़ जमीन कोई वो खाली जमीन नहीं है, उसमें मस्जिदें हैं, कब्रिस्तान है और तमाम ऐसी जो है ऑक्यूपाइड है, मतलब ऑलरेडी चल रही हैं। अब ये यही तो बात है ना, नैरेटिव्स का मसला है सारा, क्योंकि भाजपा नैरेटिव्स बनाने में माहिर है। जब आप बताइए, जब एक मस्जिद चल रही है तो उसको मस्जिद को खर्चे की जरूरत है, ना कि वहां से आमदनी हो रही है। इसी तरह से जो मदरसे चल रहे हैं, मदरसों को पैसा चाहिए, ना कि मदरसा आमदनी का स्रोत है। तो बहुत सारी ऐसा नहीं था कि कानून की कमी थी। सरकार को अगर कोई रिफॉर्म करना चाहती थी तो पहले जो कानून थे उसमें तो कुछ किया होता सरकार ने, कुछ भी तो नहीं किया। एक तरफ सरकार कहती है कि हम मुसलमानों के एक हाथ में कुरान देना चाहते हैं, दूसरे हाथ में कंप्यूटर देना चाहते हैं, लेकिन आधुनिक मदरसा जो चल रहा था, आधुनिक टीचर थे, वो सरकार बंद कर देती है।
जी
और आधुनिक टीचर आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, हिंदू और मुस्लिम दोनों होते थे, ऐसा नहीं कि वो सिर्फ मुस्लिम होता था, लेकिन वो सरकार ने, केंद्र सरकार ने वो ग्रांट बंद कर दी। तो सरकार की कथनी और करनी में फर्क है। मुसलमानों पर सरकार का भरोसा नहीं है, इसमें कोई आप कुछ भी कह लें, ये बात बिल्कुल शीशे की तरह साफ है। अगर सरकार को पहले मुस्लिम समाज को भरोसे में लेना चाहिए, मैं नहीं कहता कि हमें समाजवादी नेता की हैसियत से भरोसे में ले, बिल्कुल नहीं, हमें ना बुलाए, लेकिन जो मुस्लिम समाज की नुमाइंदगी करता है, जिसको वो समझते हैं, उससे तो डिस्कशन कर लेते हैं कि भाई आप क्या चाहते हैं, कैसे चाहते हैं। लेकिन सरकार ने ऐसा कुछ भी नहीं किया। सरकार कहने के लिए बहुत बड़ा पुलिंदा कह रही है, लेकिन प्रैक्टिकली में सरकार ने ऐसा कुछ भी नहीं किया जिससे मुसलमान को भरोसा हो सके। 3 तलाक की आप चर्चा कर रहे थे, मनीष जी बहुत गुणगान कर रहे थे। 3 तलाक मुसलमानों की कितनी बड़ी समस्या है, ये मुस्लिम समाज में जाइए तो आपको पता चलेगा। 0.001 में है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स में और भाजपा की रिपोर्ट्स में लगता है कि पूरा मुस्लिम समाज 3 तलाक दिए पड़ा है।
ठीक
मतलब मुस्लिम समाज में 3 तलाक जैसे बहुत बड़ा मुद्दा है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
ठीक है आजम खान साहब जी, ठीक
लेकिन मीडिया रिपोर्ट और भाजपा की रिपोर्ट्स में मुसलमानों को बदनाम करने के लिए ये 3 तलाक और ये तमाम ऐसे मुद्दे खड़े किए जाते हैं।
ठीक है जी जी ठीक जी ठीक। अगर 0.0000 में और जीरो लगाया, 0.0001% भी तकलीफ थी तो कांटा निकाल दिया, तो काहे को परेशान हो, खुश होना चाहिए, thank you बोलना चाहिए। और एक बात और सुनो, जाओ, अरे रुको भाई, पाकिस्तानी सीरियल बहुत अच्छे बनते हैं मौलाना साहब, उनको देखो आप कभी भी पाकिस्तान के जो सीरियल है, क्या हर सीरियल में एक ही कथा है, निकाह, तलाक, तलाक, फिर निकाह। क्या लग रहा है सब उसी के बीच में घूम रहे पूरा पाकिस्तान, क्या इसके अलावा कोई विषय नहीं? मुझे नहीं पता, आजम खान साहब कह रहे कि कोई विषय नहीं था हमारे लिए। खैर, 3 तलाक से दुखी महिलाएं आती थी सामने, उनकी पीड़ा देश सुनता था। और एक बात जो आजम खान साहब ने कही वो मुझे अटपटी लगी, फिर मैं कौशल खान जी के पास चलूंगा। कोई मजहब अगर ये कह दे, पूरा मजहब की तरफ से कह दिया जाए कि मुसलमान इस सरकार पर भरोसा नहीं करता, ये खतरनाक चीज है। आजम खान को भरोसा नहीं हो समझ में आता है, मौलाना नदीमुद्दीन को भरोसा नहीं समझ में आता हो, लेकिन अगर आप ये कह रहे हो कि 16% माइनॉरिटी को भरोसा नहीं देश पर, अलग देश बनाएंगे क्या? आप अलग सरकार चुन के लाएंगे अपनी?
भाजपा खुद भरोसा नहीं करती है,
नहीं, अलग, एक मिनट, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, आजम खान ऐसे नहीं, आप अलग सरकार चुन के लाएंगे।
गलत
एक अजब अजब बात, कितनी खतरनाक बात है। आप दूसरी सरकार चुनेंगे और एक गवर्नमेंट ओनली फॉर मुस्लिम, ये चाहते हैं क्या?
मुसलमानों को आरक्षण के नाम पे तमाम मुद्दों पे
नहीं, ये नहीं चलेगा, ये भी गंदा विचार है, इसकी मजम्मत होनी चाहिए मुसलमानों की तरफ से भी। रुक जाओ भाई आजम भाई, रुक जाओ।
कुछ नहीं है।
उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह जी की सरकार थी, 3 बार वो रहे, akhilesh yadav रहे एक बार। क्या किसी ने कहा कि पूरे उत्तर प्रदेश के हिंदू को सब समाजवादी पार्टी की सरकार पर भरोसा नहीं? नहीं ना, मतभिन्नता हो सकती है, लेकिन ये वक्तव्य खतरनाक है। ये जिन्ना के स्कूल का वक्तव्य है कि मुसलमानों को सरकार पर भरोसा नहीं। क्या इस मुल्क में मुसलमानों के लिए अलग सरकार बनेगी और हिंदुओं के लिए अलग और क्रिश्चियन के लिए अलग और सिख के लिए अलग? 15-20 प्रधानमंत्री होंगे? कैसी बात हो रही है, मैं समझ नहीं पा रहा।
तो मुसलमान का सरकारों पे भरोसा नहीं
देश को कहां ले जाना चाहते हैं आप?
जब भाजपा सरकारों पे मुसलमानों ने
नहीं, ये नहीं चलेगा, नहीं ये चलेगा ही नहीं, ये देश मंजूर नहीं करेगा। ये खतरनाक इरादे हैं, इन पर कतई देश को सख्ती के साथ नकारना होगा।
के साथ भी खड़ा रहा।
खैर कौशल कांत जी, ये जो बिल आया, जो अब जेपीसी को चला गया, विपक्षी दलों को थोड़ी सी उम्मीद बंधी थी कि ऐन वक्त पर नायडू और चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार कोई खेला करेंगे तो सावन में थोड़ा अच्छा लगेगा, सावन बरसेगा। वो दोनों लोकसभा में समर्थन कर दिए बिल का, तो वैसे ही आधी हिम्मत तो टूट गई। तो जब चंद्रबाबू और नीतीश आपके साथ आई गए थे तो फिर इसको जेपीसी में क्यों भेजने की बात की कौशल खान जी? फिर निपटाई देते सुबह से शीघ्र। नहीं, अभी सावन भी चल रहा है। जी
अविनाश जी, कई बार हमारे विपक्ष के लोग आरोप लगाते रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में बुलडोजर नहीं, पार्लियामेंट में बुलडोज करके कानून बनाए जाते हैं। तो ये सोचा गया कि ठीक है भाई, एक जेपीसी बना दी जाती है, सबका पॉइंट ऑफ व्यू भी आ जाएगा और एक जैसा विपक्ष भी चाहता है और जैसा लोकतंत्र चाहता है वैसा एक कानून सबके सहमति से आ जाएगा। मुझे लगता है कि ये एक पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग का पार्ट है और बिलों का जेपीसी में जाना एक बहुत ही नॉर्मल प्रक्रिया है और जिसमें कि अगर बहुत ज़्यादा अपोजिशन हो रहा हो तो, और कोई ऐसा ये विषय आज का नहीं है, 70 साल का विषय है, तो अगर सब लोग अपना इसमें पॉइंट ऑफ व्यू दे देते हैं तो मुझे लगता नहीं कि कोई खास बात है। तो शायद यही वजह रहा होगा कि उसको जेपीसी में भेजा गया।
जी।
पर अगर हम वक्फ को, मैं <clears throat> Amitabh ji सिर्फ 3 शब्दों में बयां करूंगा, ना वकील, ना अपील और ना दलील।
यही टोटल पूरा वक्फ बोर्ड था। मतलब आप न किसी को वकील बना सकते हैं, न कोई आपकी पैरवी करेगा वहां पे वकील, ना ही कोई दलील पेश हो सकती है और ना ही कोई अपील हो सकती है उसकी। क्यों? क्योंकि वक्फ, आप मौलाना साहब आप खुद सोचिए ना कि उसमें नियम है कि हमारे मनीष भाई हैं, उन्होंने कहा कि डॉक्टर कौशल कांत मिश्रा जी का घर है, उन्होंने एक चिट्ठी वक्फ बोर्ड को दे दी कि डॉक्टर कौशल कांत मिश्रा का जो घर है मुझे लगता है कि ये वक्फ की जमीन पे बना हुआ है। तो वक्फ पे गई चिट्ठी और वक्फ आके देखने लगा और उसे भी लगा कि ये तो हमारी जमीन है। तो कौशल कांत मिश्रा के पास न वकील है, न अपील है और न दलील है। अब इस तरह का अगर संविधान तुष्टीकरण के चक्कर में पिछली सरकारों ने पास कर दिया हो तो क्या उसमें संशोधन नहीं होना चाहिए? जरूर होना चाहिए। और आप ये समझिए कि तमिलनाडु के त्रिचुर जिले में एक मंदिर था जिसका बहुत एग्जाम्पल दिया जाता है, और वहां पे करीब 1500 साल पुराना मंदिर था, 1500 साल पुराना। और जब उस गांव से के रिलेटेड एक किसान ने एक जमीन के लिए अपना बेचना चाहा या खरीदना चाहा तो पता चला कि जी ये आपकी जमीन है, ये वक्फ की जमीन है। और जब वक्फ ने कागज डाला तो कहा कि ये मंदिर भी उसकी जमीन पे आता है। आप खुद सोचिए मौलाना साहब, 14 साल से इस्लाम है और 1500 साल पुराना मंदिर था, तो वक्फ कब आ गया? इस तरीके के ब्लेटेंट एग्जाम्पल हैं। और जहां तक रही तुष्टिकरण की बात, यूपीए सरकार 2014 में जब जाने लगी थी तो मेरे ख्याल से 5 मार्च 2014 को उसने करीब करीब 126, 123 संपत्तियां दिल्ली की, जिसमें से आधी से ज्यादा ल्यूटियंस दिल्ली में आती हैं, उन सारी जमीनों पे जो कोर्ट में विवाद चल रहा था उसने उसको छोड़ दिया और कहा कि ये सब वक्फ की हो गई। क्यों कर दिया? सरकार चली गई थी, 70 साल से मामला कोर्ट में था, क्यों कर दिया? आपको नहीं लगता कि तुष्टिकरण हो रहा था? तो वक्फ के कानून में अगर कोई कमी है, खामियां हैं, तो उसको सुधारना चाहिए। ट्रस्ट एक्ट पे दुनिया के सारे भारत में जो रजिस्टर्ड ट्रस्ट होते हैं या सोसाइटी होती है, उस ट्रस्ट और सोसाइटी के कानून से चलता है, और इसी फॉर्म में ये वक्फ है। वक्फ के लिए अलग से कानून बना दिया गया। और अगर उसको संवैधानिक बना करके जो उसमें तुष्टीकरण का अंश था उसको मिलाकर हटा करके एक नया संविधान आता है, एक नया कानून आता है, तो मुझे लगता है कि इसमें किसी भी देश में रहने वाले मुसलमान का कोई नुकसान नहीं है। हाँ, जो मुसलमान के नाम पे राजनीति कर रहे हैं, अपना धंधा चला रहे हैं, जिनकी बात आपने भी की मौलाना साहब, उनका नुकसान हो सकता है। पर वो जैसा हमारे अमिताभ भाई बोलते हैं ना, जो अशरफ पंचर वाले को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला।
बिल्लू चाय वाले को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो मुझे लगता है कि संवैधानिक तरीके से जो उसमें खामियां थी, और अगर उसके आंकड़े बताऊं तो उसमें पूरे देश में कम से कम मेरे ख्याल से 23-24 हजार केस चल रहे हैं सिर्फ वक्फ कानून के खिलाफ। सुप्रीम कोर्ट में करीब 175 से ज्यादा केस चल रहे हैं सिर्फ वक्फ कानून के खिलाफ। एक ऐसा कानून जिसके ऊपर इतने सारे केस चल रहे हैं और जो ब्लेटेंटली आर्टिकल्स को संविधान के जो मूल भावना है उसको आहत करता है, तो मुझे लगता है कि उसमें चेंज लाना हम सबका दायित्व है और उसको किसी भी दूसरे नजरिए से नहीं देखना चाहिए।
जी
जो पिछली सरकारों से गलती हुई उसको करेक्ट करना, ये अधिकार बाबा भीमराव अंबेडकर के संविधान हमें देता है और देश के लिए जो भी बेहतर होगा हम उसको बदलते हुए करते रहेंगे।
जी मौलाना साहब, इसको प्रो मुस्लिम एंगल से हम क्यों नहीं देखें? क्योंकि बुनियादी बात यह कि अगर इस कानून से कुछ गरीब मुसलमान, मेरी दृष्टि गरीब मुसलमान पर है, आजम खान अपनी चिंता खुद कर सकते हैं, क्या कैराना वाले भाई अपना ख्याल खुद रख लेंगे, उनके लिए किसी की जरूरत नहीं। यार मौलाना साहब ये तो आप जान ही रहे हो, ओवैसी साहब को किसी की मदद की जरूरत नहीं, ठीक, वो दूसरों को ठीक कर दें, उनका क्या कोई करेगा, ठीक। बात है रज्जाक की, ठीक, जो लेबर चौक पर सुबह आता है अपने हथौड़ी और कन्नी लेके, है, उसकी बात करो। अगर उनका हित हिस्से हो रहा होता, दिल पे हाथ रख के बताइएगा मौलाना साहब मैं आपका बड़ा अदब करता हूं, अगर उनका भला 75 साल में इस कानून से हो रहा होता तो देश में मुसलमानों के बीच में इतनी गरीबी और अशिक्षा और बदहाली नहीं रहती। छोटी संपत्ति है क्या? इसका मतलब है पानी कहीं और जा रहा है, जहां सूखा है वहां पानी नहीं जा रहा, पानी हवेलियों में जा रहा है, हवेलियों में। वो पानी सूखे खेतों तक जाए, इसकी कोशिश क्यों नहीं होनी चाहिए? मैं तो सोच रहा था मुस्लिम धर्मगुरु इसके पक्ष में खड़े होंगे, लेकिन खड़े कैसे हो? हम अजमेर चलाने वालों को भी जानते हैं और निजामुद्दीन चलाने वालों को भी जानते हैं मौलाना साहब, क्या, और उनकी सबकी माली हालत भी हम जानते हैं।
देखिए, तुम्हें काली घटा का भी नहीं पहचानना आया, नशेमन से धुआं उठता है तुम कहते हो सावन है।
जी
ये राजनीतिक विश्लेषक हैं, मैं भी कानून का अच्छा जानकार हूं। मैंने इजिप्ट से इस्लामी लॉ से पीएचडी किया है। 1937 का शरीयत एक्ट जिसको संविधान ने संरक्षण दिया है, इनको ज्ञानवर्धन करता हूं। एक बात है, देखिए हैदराबाद में, तेलंगाना में 70,000 एकड़ जमीन है जिस पर 30,000 एकड़ जमीन पर कब्जा है। वाइसराय होटल पर भी वक्फ लैंड है। अब ये कह रहे हैं कि वक्फ लैंड कैसा, देखिए खसरा पानी नस्ल दर नस्ल जो जमीनें आती हैं, अमीर लोग जो है गरीबों को दान करके चले गए। अब ये जो जिनको दान करके चले गए, जो चेयरमैन बने वो बेचारे तो माला माल हो गए। तू ही एक धनवान है गोरी, बाकी सब कंगाल। तो देखिए बहुत सारी जगह ऐसी है कि जहां पर मार्केट में 10,000 रुपया उस दुकान का या मलगी का किराया होना चाहिए, 200-200 रुपया वक्फ उस मलगियों का किराया भी नहीं दे रहे। तो इसमें गड़बड़ घोटाला बहुत है। ऐसा नहीं है 5.5 लाख एकड़ जमीन अभी देश में खाली है, 3-4 कई जगह कब्जा हो गया। मगर मुझे लगता है कि मोदी का मंशा सही नहीं। अडानी, ये देखिए सराउंड एरिया, आपको कितना नॉलेज है मैं तो नहीं बोल सकता, आप बहुत अच्छे बड़े पत्रकार हैं। दिल्ली के सराउंड एरिया, हरियाणा पंजाब का जितना एरिया है, कीमती जमीनें हैं। प्रधानमंत्री मोदी की निगाहें कहीं पे निशाना, कहीं पे निगाहें, वो निगाहें जमीन पर अडानी अंबानी के लिए रास्ता खोला जा रहा। जो मुसलमानों के दलालों ने गलतियां की है, सरकार चोर दरवाजे से घुस करके वक्फ को तहस नहस कर रही। एक बात बता के अपनी बात खत्म कर रहा हूं। आप कह रहे हैं कि मंदिरों पर या सरकार का नियंत्रण है, आपको याद दिलाऊं, चन्ना रेड्डी जब गवर्नर थे यूपी के, तो एक कानून लाया जा रहा था कि यूपी के मंदिरों पर सरकार का नियंत्रण हो। वो बिल तैयार हो गया, असेंबली के अंदर नहीं आया। उस वक्त के ब्राह्मणों ने इतनी जोरदार मुखालिफत किया, इंदिरा गांधी के पास गए, वो बिल आप वापस आया। कितने यूपी के मंदिर है जिन पर सरकार का नियंत्रण है। मेरा ये कहना यह है कि सरकार जो है रिफॉर्म के नाम पर चोर दरवाजे से वक्फ बोर्ड को हथियाना चाह रही। वह इतनी इतनी गलतियां हैं। मैं कहता हूं कि आप ट्रिपल तलाक की बात करें, अरे सरकार ने हज को नहीं छोड़ा है। सरकार के ऑफिस में 3-3 लाख रुपया देकर के चोर जो है हज का वीजा दे रहे हैं। 3-3 लाख रुपया मोदी सरकार के ऑफिसर, माइनॉरिटी वेलफेयर के ऑफिसर 3-3 लाख रुपया लेकर के वीजा बेच रहे हैं। तो ये सरकार क्या बात करेगी? ये सरकार गड़बड़ घोटाला कर रही और वक्फ बोर्ड को, वक्फ बोर्ड को तहस नहस करने के लिए अपने कब्जे में लेने का मंसूबा तैयार कर रही।
ठीक ठीक है मौलाना साहब, ठीक, रुकना होगा, ठीक जी, ठीक ठीक ठीक। जो लोग, मैं पुरानी बात नहीं कह रहा, औरंगजेब और बाबर उधर नहीं जा रहा, बहुत दूर चला जाता हूं, फिर वापस आना मुश्किल होता, टाइम कम है। मैं आज़ादी 15 अगस्त से बात करता हूं, 1947 से। जो लोग 72-73 साल में गरीब मुसलमान को राहत नहीं दे पाए, वक्फ पर काबिज लोग, उनकी किसी सलाह को नहीं सुना जाना चाहिए। वो ईमानदार होते, वो सक्षम होते तो गरीब मुसलमान के लिए बेहतरी का रास्ता खोल दिया होता अब तक। इसका मतलब उनकी नीयत में खोट रहे।
या आप ये चाहते हो कि ये खोट चलती रहे? यही कहा जा रहा है कि मोदी की नीयत पर भरोसा नहीं। इसका मतलब क्या है प्रकारांतर से जो नहीं कहा जा रहा? बोले जैसा है वैसा चलने दो यार, तुमको क्या तकलीफ है, हम खा कमा रहे हैं, मौज ले रहे हैं। ये नहीं चलेगा। मैं फिर कह दूं, जमीन वक्फ की हो, किसी की हो, उस पर बोर्ड कुछ लगा हो, आजम भाई सबके लिए कह रहा हूं, प्रथमतः और अंतिम तौर पर, फर्स्टली एंड लास्टली, वो जमीन belongs, land belongs to Bharat, ये जान लीजिए। पहले भारत है, फिर हिंदू मुसलमान वक्फ मठ मंदिर, ये दुनिया का जितना तामझाम है सब बाद में है। इसको भारत से ऊपर लादने की कोशिश नहीं करो। बोले सरकार चोर दरवाजा, अरे चोर दरवाजा क्यों भाई? जो चीज संसद में आ रही है वो चोर दरवाजा है, गजब है। चोर दरवाजा वो होता है कि रात में कलेक्टर ने बुलाया और कहा मौलाना साहब यहां दस्तखत करो, चुप जाओ, ज्यादा बोलना नहीं, बोलो तो बंद कर देंगे। क्या वो चोर दरवाजा होता है? ये तो डंका बजा के आ रहा है, गाजे बाजी से संशोधन हो रहा है भाई मनीष जी। ये लोकतंत्र में ये चोर दरवाजा, संसद चोर दरवाजा है क्या? ये तो मुनादी करके बदलाव ला रहा है देश, और देश चाहेगा तभी बदलाव आएगा। देश का मतलब देश के चुने हुए लोगों की बहुसंख्यक संख्या, मेजॉरिटी चाहेगी तभी ना बदलेगा कानून। तो वो देश की इच्छा क्यों नहीं मानी जाएगी?
अमिताभ जी, ये देश की इच्छा है, लेकिन इसके अंदर इतनी परतें बिछी हुई है ना कि डर उससे है कि खुलेगा ये। जब ये खुलेगा तो एक ये जिन्न की तरह खुलेगा कि आखिर इन संपत्तियों के मालिक कौन है, कौन इनके पैसे का मजा ले रहे हैं। जब उसकी जांच होगी, ये डर उसके लिए पैदा हुआ है, क्योंकि सब इसमें कहीं ना कहीं मिले हुए हैं, सबका कोई ना कोई हित इन्वॉल्व है। अगर किसी को इससे फायदा नहीं हो रहा तो इस बदलाव का विरोध क्यों कर रहे हो? विरोध बदलाव तो फायदे के लिए ही हो रहा है ना, कि एक विशेष कौम को इससे फायदा पहुंचाया जाएगा जो अब तक उसे नहीं मिल रहा। अब अगर उसे फायदा नहीं मिल रहा और पहुंचाने की सरकार कोशिश कर रही है तो विरोध क्यों? विरोध वो लोग कर रहे हैं जिनको फायदा मिल रहा है। हमें आपको चौंकाने वाले नतीजे देखने को मिलेंगे कि इन प्रॉपर्टियों को पीछे से यूज कौन कर रहे हैं, इस्तेमाल कौन कर रहे हैं और इनके फायदे कौन आज तक ले रहे थे जो जनता की नॉलेज में नहीं था। इसी बात का डर विपक्ष को सता रहा है कि जब एक विशेष समुदाय को यह पता चलेगा ना कि हमारे संग क्या हो रहा था, कैसे हमारा ट्रीटमेंट हो रहा था, कैसे हमें सामाजिक तौर से पीछे करा जा रहा था और हमारी संपत्तियों का लाभ, इसके रेवेन्यू का लाभ कुछ विशेष लोग ले रहे थे और वही हमारे धर्म के ठेकेदार बने हुए थे कि तुम हमेशा हमारे पीछे चलो, क्योंकि अगर तुम संपन्न हो जाओगे तो फिर हमें तुम्हें वोट देना बंद कर दोगे, तुम्हें अच्छे बुरे की समझ हो जाएगी। अगर कोई चीज का ऑडिट होता है तो उसमें बुराई क्या है? बुराई तभी है जब उस ऑडिट से ये डर है कि इसमें कोई चोरी पकड़ी जाएगी। अगर चोरी नहीं है तो फिर मुझे नहीं लगता उसका डर क्या है। और मुस्लिम समाज को खुल के आगे आना चाहिए था कि इसमें जो गड़बड़ियां हैं, जैसे आप कह रहे थे कि आपको लग रहा था कि धर्मगुरु इसका स्वागत करेंगे, कि आप इनकी गड़बड़ियों को दूर करिए और नीचे की पायदान तक इनके बेनिफिट्स को पहुंचाने का रास्ता बनाइए।
जी। आजम भाई, मैंने पूरा बिल पढ़ा, प्रपोज बिल, हिंदी में भी पढ़ा, अंग्रेजी में भी पढ़ा, उसमें कहीं ये नहीं, ये ऐसा क्लॉज नहीं डाला गया कि फिर अगर ऐसी स्थिति बनी तो वो सरकार अपने अधीन ले लेगी जमीन, क्या, और उस पर होटल बना देगी जो कहा जा रहा है, या डिस्को क्लब बना देगी, ऐसा कहीं नहीं है। जमीन वक्फ की ही रहेगी, पहले पन्ने से आखिरी पन्ने तक यही लिखा है। क्या? हाँ, घपला घोटाले पर ताला लग जाएगा, एक एक पैसे का हिसाब होगा, एक एक इंच जमीन का हिसाब होगा, डिजिटल रिकॉर्ड रखा जाएगा, मुतवल्ली के भरोसे नहीं छोड़ा जाएगा। हमने मुतवल्लियों का खेल तो 75 साल देख लिया, क्या देख लिया ना, बल्ली बल्ले उनकी बल्ले बल्ले हो रही मुतवल्ली की। रज्जाक और रहीम तो फिर भी वही खड़े जहां पहले 70 साल पहले खड़े थे। वक्फ फला फूला, वक्फ की जमीन 10 साल में या कितने में आंकड़ा देख रहा था, दूनी हो गई। मुसलमानों की गरीबी पे कोई असर पड़ा क्या आजम खान साहब? क्यों नहीं पड़ा? मुझे आप वो 5 करोड़ मुसलमान ही बता दीजिए कि भैया ये 5 करोड़ मुसलमान है सरसब्ज हो गए जिस दिन से वक्फ की जमीन दूनी हुई। जमीन दूनी होना बहुत बड़ी चीज होती भाई। आजम खान साहब जी,
अमिताभ जी, जो वर्तमान कानून है, क्या वो सरकार को रोक रहे थे कि आप डिजिटलाइजेशन नहीं कर सकते हैं, आप कोई सुधार नहीं कर सकते हैं? जो चीज थी, हम बार बार हम लोग तो यही कह रहे हैं ना, जो व्यवस्था थी उसमें सरकार ने क्या किया, उसमें सरकार ने कोई हस्तक्षेप करने के, राज्य सरकारों को ये पावर था, तो राज्य सरकारें उसमें करी क्या? ये तो सवाल तो ये है ना। आज डिजिटलाइजेशन सेंट्रल waqf board ने कहा था कि डिजिटलाइजेशन होगा, कई साल पहले की ये स्कीम आई थी, लेकिन उस पर हुआ ही नहीं काम। जो सरकार काम अधिकारी है, मंत्रालय है, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय है, उसे काम करना चाहिए था, काम नहीं किया।
और ये गलत फहमी है कि आपकी जमीन को वक्फ में कोई नहीं दे सकता है। अभी भी सर्वे कमिश्नर होता है जो स्टेट का ऑफिसर होता है, वो रिकमेंडेशन करता है, जाता है, देखता है और कागज पत्तर चेक करता है, फिर जाके वक्फ बोर्ड में रजिस्टर्ड होती है। लेकिन गलत फहमी क्या फैलाई गई है, मीडिया रिपोर्ट क्या है, कोई किसी की चाहे तो वो वक्फ में रजिस्टर्ड करा सकता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज के डेट में भी ऐसा नहीं है। लेकिन हम लोगों ने आपसे शुरू में कहा, सरकार की नीयत अच्छी होती तो वर्तमान कानूनों में भी सरकार ने वो किया होता, कुछ काम किया होता और उसके बाद वो कहती देखिए ये बाधाएं आ रही हैं, इन बाधाओं को दूर करने के लिए हमें जो एक्ट है उसमें बदलाव चाहिए। यकीनन मुस्लिम समाज को इससे कोई एतराज नहीं होता, लेकिन सरकार ने ऐसा कुछ भी नहीं किया कि हाँ कुछ काम करके कुछ और करने के लिए जाती तो शायद मुस्लिम समाज इस तरह से रिएक्ट नहीं करता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
जी
दूसरी बात मैं आपको बता दूं, अभी अयोध्या में सेना की 13,000 एकड़ जमीन अडानी, अंबानी और रामदेव को दे दी गई है। सेना की जमीन 13,000 एकड़, और ये अखबारों में छपा है, मैं अपने तरफ से नहीं कह रहा हूँ। अगर मनीष जी चाहे गूगल में जब तक सर्च कर लें, 13,000 एकड़ जमीन दी गई है। तो क्या जमीनें इसी तरह से लेके कारपोरेट घरानों के लिए सरकार रास्ता खोल रही है? ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि रेलवे की जमीनें दी है सरकार ने और सेना की जमीनें सरकार कारपोरेट घरानों को दे रही है।
ठीक ठीक है, ठीक है। आजम भाई रुकना होगा, आजम भाई रुकना होगा। ये बीजेपी देखेगी कहाँ किसकी जमीन दी, सेना की दी, रेल की दी, लेकिन सरकारों में जमीन देने का नवाबी शौक पुराना रहा है मौलाना साहब। क्या
हाँ, हो तो रहा है, बिल्कुल रहा है।
मैं अभी नाम लेना शुरू करूंगा तो बवाल मच जाएगा यहीं टीवी पे, मचाना नहीं चाहता, सब मेरे मित्र हो।
हाँ हाँ, नहीं,
आजम खान बनवाए राजमहल रामपुर में, पैसा दे खरीदे थी जमीन।
हाँ।
अरे गवर्नर को रात भर जगा के रखा, बोले तुरंत दस्तखत करो, आज ही सब अध्यादेश लागू करना और जीवन भर यही चांसलर रहेंगे। क्या सैकड़ों हजारों एकड़ जमीन, बोले अमसान शमशान कुछ नहीं, बोले बुलडोजर चला दो, रात में खाली कराओ। डीएमएसपी खड़े होकर खाली करा दिए बस्ती की बस्ती। नहीं पता है ना कहां था वक्फ, कहां था कानून, कहां था जुम्मन? उसमें जुम्मन भी मर गया, पता है आपको? ननकू तो मरा ही, जुम्मन भी मर गया उनके बुलडोजर के नीचे खड़ा होके। वो गरीब है, जमीन नहीं दी क्या? दादरी के पास रिलायंस को जमीन नहीं दी थी क्या?
जिसमें बीपी सिंह ने आंदोलन शुरू किया था और राज बब्बर आए थे ट्रैक्टर चलाने, नहीं दी थी क्या नेताजी ने? वो गरीब आदमी थे, वो जनता फ्लैट बनाएंगे वहां। आजम खान, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत क्या है मित्र, कहां चक्करों में पड़ते हो? ये बातें ठीक नहीं, ये बहुत घाव फिर रिसने लगते हैं, जख्म आप कुरेद देते हो फिर रिसने लगते हैं। मैं सिर्फ एक बात जानना चाह रहा था पूरे में, मौलाना साहब मेरी बात सहमत होंगे, फिर कौशल जी के पास जाऊंगा, कि गरीब मुसलमान अगर मुझसे कहेगा आके कि अग्निहोत्री साहब ये कानून खराब है, अभी वक्फ की जो व्यवस्था अच्छी है, मैं पहला व्यक्ति होऊंगा जो इस विधेयक के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करूंगा, मुझे किसी का भय नहीं। ये बात मौलाना साहब भी जानते, कौशल जी भी जानते, मनीष जी भी जानते, आजम खान भी जानते। लेकिन गरीब आदमी मुझसे कहे आके पेट में दर्द किनके हो रहा है, जो जमींदार हैं, क्या जिनकी कोठी में 10-10 20-20 गाड़ियों की फ्लीट खड़ी है, वो कह रहे वक्फ का ठीक। अरे आपका वक्फ से लेना देना क्या यार, गरीब के लिए है वक्फ, आप क्यों दिमाग लगा रहे हो उधर? ये नहीं पूछूं। जिनके बच्चे स्कूल नहीं जा रहे वो कहां हैं? सवाल कौन उठा रहे? जिन्होंने ड्राई क्लीनिंग पर 300 रुपया दे के कुर्ता पजामा कलफ लगा धुलवाया है, क्या? और मुंह में पान और हाथ में किमाम लेके कह रहे अम्मा ये ठीक नहीं है कानून। क्यों? क्योंकि मेरी कोठी 505 करोड़ की बन चुकी है और उसमें 20 गाड़ी अंदर खड़ी है, क्या? और बतख वगैरह बटेर वगैरह हम वहीं पाल लेते हैं, वहीं मारी और वहीं पका ली। वो वक्फ की बात कर रहे हैं। मुझे गरीब मुसलमान दिखाओ, निजामुद्दीन औलिया के बाहर, दरगाह के बाहर जो लोग भीख मांगते हैं, मौलाना साहब बड़ी दुख से कह रहा हूं, और अजमेर शरीफ में जो भीख आएंगे अभी, जो भीख मांगते हैं वो खड़े होके कहें कि ये कानून ठीक है, अच्छा है, इसने हमारी जिंदगी बदल दी, तो आप जो कहिएगा तो हार जाऊंगा। कौशल खान जी, ये गरीबों के लिए एक धार्मिक व्यवस्था, क्या इसमें नेताओं का क्या काम भाई? और जो सरसब्ज हो गए उनको तो वैसे हट जाना चाहिए, जो क्रीमी लेयर हो गए मुसलमानों में, क्या उनको तो वक्फ से दूर हो जाना चाहिए? नहीं, आप मलाई खा रहे हो, आप मलाई से नान खा रहे हो, ठीक है, जो भूखा है रज्जाक, अरे उसके लिए वक्फ छोड़ दो भाई। कौशल खान जी,
जी, मैंने आजम जी को भी सुना और मौलाना जी को भी सुना। आजम साहब, आप मेरे को ये सिर्फ समझा दीजिए कि जो मैंने पहले में बोला था, अपने टाइम में बोलिएगा, बस सवाल उठा रहा हूं कि 1500 साल पुराने मस्जिद पे वक्फ का कब्जा कैसे हो सकता है? इलाहाबाद का हाईकोर्ट वक्फ की जमीन पे कैसे हो सकता है? ल्यूटियंस दिल्ली में जो जमीनें वक्फ अपना कब्जा बताता है, उसमें 40% वक्फ भी बताता है, वो कैसे हो सकता है? ये सोच के मुझे बताइएगा, टाइम आए। और मौलाना साहब, आप मेरे को बोल रहे थे मंदिर और मस्जिद की बात। मौलाना साहब क्या ये बताइए, जो ये वक्फ का कानून है, क्या वो किसी सिख के लिए है? वो भी माइनॉरिटी है। क्या वो किसी जैन के लिए है? वो भी माइनॉरिटी है। क्या वो किसी ईसाई के लिए है? वो भी माइनॉरिटी है। और क्या वो हिंदुओं के लिए बनाया जाए तो क्या सब लोग साथ देंगे? कोई साथ नहीं देगा, क्योंकि आपको पता है कानून की जो धाराएं हैं वो इतनी ब्लेटेंट हैं कि आदमी के, किसी भी इंडिविजुअल के फंडामेंटल राइट को हैम्पर करती हैं। और मंदिर और मस्जिद की आपने बात की कि मस्जिदों को पालने के लिए पैसे खर्च करने पड़ते हैं, किसी ने बोला था, और मदरसों में भी पैसे खर्च करने पड़ते हैं। तो सर ये वही देश है जहां पर पैसे खर्च होने के बावजूद भी, मैं कुछ आंकड़े बता रहा हूं, अमिताभ जी आपको पता होगा कि आज देश में एनएसएसओ का 2019 का आंकड़ा ये कहता है कि पूरे भारतवर्ष में 5 लाख मंदिर हैं।
जी
और हम सबको ये जान के आश्चर्य होगा कि पूरे देश में 7 लाख मस्जिद हैं। खर्चा कहां से आ रहा है? कौन बनवा रहा है? कहां से पैसा आ रहा है? पैसा नहीं था तो आ कहां से रहा है? पहला सवाल। दूसरा सवाल, मंदिरों से जो आमदनी होती है सरकार को, जीडीपी का 2.35% होती है। कितनी? 2.35%, जो देश के हेल्थ बजट से ज्यादा है, देश के एजुकेशन बजट से ज्यादा है। और राम मंदिर में तो एक साल में इतना चंदा आ गया था कि जो भारत का डिफेंस बजट है उससे ज्यादा आ गया था और मना करना पड़ा था। और मुझे यह बताइए, क्या आप इस बात से सहमत हैं कि तमिलनाडु में, तमिलनाडु की सरकार का अपना रिटर्न एफिडेविट है कि 1977 से लेकर 2015 तक जब हमारा केस फाइल हुआ था, तब तक सरकार ने रिटर्न एफिडेविट दिया कि सरकार ने 5 लाख किलो मंदिरों का सोना लेकर के पिघला के गोल्ड फॉर्म के बाम में रखा हुआ है। तो मंदिरों से सरकार दूध दूर रही है और बाकी जितने माइनॉरिटी सेंटर हैं, चाहे वो किसी धर्म के हों, उनको इंडिपेंडेंस दे दो। तो ये कहां से जस्टिफाइबल है? आप मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि मदरसे की बात आपने की, उत्तर प्रदेश में मदरसे कौन से बंद हुए थे आजम साहब? जो रजिस्टर्ड नहीं थे, जो इलीगल चल रहे थे, जिन मदरसों में आपराधिक कार्रवाई हो रही थी, चीजें हो रही थी, उन मदरसों को बंद करना कहां से गलत हो गया? आप लोग मतलब कम से कम हकीकत पे तो ध्यान दिया कीजिए। बहुत सारे लोग यहां बैठे हैं, ऑफ the record हो जाएगा। बांग्लादेश की सिचुएशन पे जितने लोग इस वक्फ के लिए बोल रहे हैं, एक का भी ट्वीट नहीं आया है, एक का भी वक्तव्य नहीं आया।
आप अमिताभ जी, मैं सही बोल रहा हूं ना?
ठीक बात,
जितने लोग आज वक्फ एक्ट के लिए खड़े हुए हैं, अपोज कर रहे हैं, पार्लियामेंट में चिल्ला रहे हैं और फिलिस्तीन के साथ खड़े थे गाजा में, किसी का एक वक्तव्य, एक ट्वीट जो बांग्लादेश के माइनॉरिटीज के साथ हो रहा है नहीं आया। क्यों नहीं आया? अरे कम से कम समझिए तो कि आपको वोट बैंक की तरह दूह रहे हैं।
ठीक बात कौशल जी, ठीक है, ठीक है, you made your point.
आप हकीकत के धरातल पे आकर सोचिए।
Kaushal ji रुकना होगा, मैं बस एक उत्तर नदीमुद्दीन साहब से लूंगा, बस समय का। नदीमुद्दीन साहब आप क्या कहना चाह रहे हैं, उसमें एक सप्लीमेंट्री में जोड़ दूं जो बात कौशल जी ने कही। भारत में धार्मिक स्थलों में केवल हिंदू धार्मिक स्थल हैं जो भारत की अर्थव्यवस्था में सीधे सरकारी कोष में योगदान दे रहे हैं, बाकी कोई नहीं, बाकी सब अपने पास रख रहे हैं।
हाँ, देखिए, वक्फ बोर्ड की बहुत सारी जमीनें हैं जिस पर राजगोपाल लिंगो ने बहुत बड़ा इंडस्ट्री खड़ा किया है।
मौलाना साहब
राजगोपाल लिंगो तो मुसलमान नहीं है, ऐसा नहीं है, मगर बात आपकी बिल्कुल सही है कि वक्फ बोर्ड में जितने मुतवल्ली है, उनके डायरेक्टर है, उनके मेंबर है, इन्होंने धांधली किया है, माला माल हो गए, अमीर हो गए। ये बिल्कुल सही है कि वक्फ से गरीब मुसलमानों को फायदा नहीं मिला। आज भी 5.5 लाख एकड़ जमीन भारत में खाली है, जो बिल्कुल खाली पड़ी है। अगर उनका सही यूटिलाइज होता तो जरूर मुसलमानों की गरीबी खत्म होती, मगर वक्फ बोर्ड में ऐसा नहीं हुआ। सरकार अगर कानून ला करके रिफॉर्म करना चाहती है तो आने वाला वक्त दिखेगा। एक बात अभी ये भाई साहब जो बोल रहे थे कि बांग्लादेश के अकलियतों पर जुल्म हो रहा, नहीं बोले, ये शायद इनको नहीं मालूम है। कई डिबेट में मैंने बोला, मैंने तो यहाँ तक बोला कि बॉर्डर खोल दो और बांग्लादेश के हिंदुओं को अपने देश में शरण दे दो, इसलिए कि हिंदुओं को भारत से अलावा कोई देश नहीं है। आप देखा करिए, सब पर एलिगेशन लगाना आसान है, ऐसा नहीं है।
ठीक ठीक है मौलाना साहब जी
मौलाना साहब छोटा सा
हाँ हाँ
जी
जवाब, मैंने अपने पॉलिटिकल जो लोग हैं ना, जो राजनीतिक वक्तव्य देने वाले, मैं उनकी बात की।
जी, ऐसा हाँ
आप तो एक मौलाना साहब है, तो हाँ, वो आपकी बात नहीं कर रहे थे, मैंने राजनीतिक तौर पे बोला था।
ठीक, हाँ वो आपकी बात नहीं कह रहे थे मौलाना साहब, वो आपकी नहीं कह रहे थे, वो लोकसभा में आज जो बड़े बड़े नेता थे बिल्कुल नींबू काट कलर के कपड़े पहन के उनकी बात कर रहे हैं,
हाँ, अरे अरे ये बड़े बड़े नेता तो मुसलमानों का नाम ले लेकर के अडानी अंबानी हो गए और मुसलमानों को भीख मांगने के लिए चौराहे पर छोड़ दिया,
वही बात है, हम भी वही बात कर रहे हैं और आप भी वही बात कर रहे हैं।
वही कह रहे हैं
बिल्कुल मौलाना साहब, आपका सोचना और मेरा सोचना बिल्कुल सिमिलर है, हम यही तो ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं।
चौराहे पर छोड़ दिया। हाँ, चौराहे पर छोड़ दिया।
बिल्कुल उन्होंने आपको एक्चुअली
इसीलिए मोदी का डंडा आया है।
बकरीद का बकरा बना दिया है वोट बैंक को बना करके, कि हर ईद का इंतजार करते हैं और फिर हलाल करते हैं।
नहीं नहीं नहीं, देखिए, एक बात कह के अपनी बात खत्म करूंगा।
जी।
देखिए, तुष्टीकरण की राजनीति नहीं होनी चाहिए, संतुष्टिकरण की राजनीति होनी चाहिए।
बिल्कुल।
ठीक बात, ठीक ठीक। एक घंटा बहस चली, मैं बहस को भटकाए कोशिश करता हूँ, भटके नहीं, इसलिए अंत में उसको एक बिंदु पर लाके छोड़ता हूँ देश के लिए। मैं फिर कहूँगा, मेरे लिए वक्फ के लिए एक ही कसौटी आजम भाई मौलाना साहब, गरीब मुसलमान सरसब्ज होना चाहिए। अगर वो हो रहा है तो वक्फ ठीक काम कर रहा, अन्यथा वक्फ में लीकेज है, दीमक है। दीमक को मारने के लिए कीटनाशक का छिड़काव करना पड़ेगा। अच्छा लगे तो दो रोटी खाओ और बुरा लगे तो चार खाओ, पानी पियो ठंडा। क्या अब गेंद आपके हाथ से छूट गई मित्र। अब ये मुतवल्ली उलवल्ली से कुछ नहीं होगा। वो दौर बीत गया औरंगजेब और बहादुर शाह जफर और रंगीले शाह रंगीले। अब भारत है मित्र, अब मुतवल्ली मुतवल्ली कुछ नहीं। कानून के झंडे के नीचे खड़े हो आके, मुतवल्ली हो चाहे कोई बल्ली हो, क्या कागज पत्तर दिखाओ, क्या बुराई है? ये छूट किसी और को है क्या? तो आपको क्यों होगी? किसी और को जब ये छूट नहीं कि हम मुतवल्ली बैठा दे कहीं 500 एकड़ जमीन पर, कहीं मुतवल्ली है, इनसे कोई कुछ नहीं पूछेगा, तो पुलिस मार मार लठ गिरा देगी। ये नहीं चल सकता। लाखों एकड़ जमीन, जमीन गाय है, भैंस गाय कुछ भी मान लो मौलाना साहब, क्या वो दूध देती है कहीं रहे, जमीन कभी बंजर नहीं होती। वो दूध किसके घर जा रहा है? मैं उन बाल्टियों की तलाश में हूं। किसके घर जा रहा? रज्जाक के घर तो नहीं आ रहा, नहीं तो रज्जाक के चेहरे बदल जाता। वो तो लेबर चौक पे खड़ा है, झोला में कन्नी लिए और कुदाल लिए, नहीं कि कोई मजदूरी दिला हो जाए तो बच्चों को शाम को खाना खिला दें। और वक्फ माला माल है। मैंने एक कड़वा सवाल पूछा था मौलाना साहब, जिनके देह की गंध अलग हो जाए, जिनके चमड़ी का रंग अलग हो जाए, जो देशी नहीं लगे, अपने जैसे नहीं लगे, वो आपका कितना ख्याल रखेंगे, इस पर शंका पैदा होती है। भारत का जो परंपरागत मुसलमान है मौलाना साहब, आपने तो दुनिया घूमी है, उसके देह की जो रंग है, रंगत है, और जो गरीब नवाज में जो लोग संचालन कर रहे हैं दरगाह का, उनकी देह आप उनको भी देखा है, मेल है कोई नहीं ना? कोई हिसाब किताब है नहीं? कोई मांग सकता है हिसाब किताब? जो मांगेगा उसका क्या होगा? एक ही सजा। वो कौन सा नारा था? एक ही सजा। मैं पूरा नारा नहीं सुनाऊंगा, क्या था ना? निजामुद्दीन चले जाओ, गलत नहीं कह रहा आजम खान साहब, ये पार्टी का मसला नहीं। वहां जो अंदर लोग हैं करता धरता, ऐसे महकते हैं, आहा, ऐसे चहकते हैं, और बिल्कुल ताजे बिलोए हुए मक्खन जैसा रंग है। क्या वो अरब के ही लगते हैं, यहां के नहीं लगते? मौलाना साहब गलत माफ करिए, गलत बोल दूं क्या? वो अरबी है। मैं एक बार गया वहां तो मैंने देखा, मैंने कहा मौलाना नदीमुद्दीन साहब का जैसा रंग रोगन है वैसा वाला यहां नहीं दिख रहा कोई। तो किसी ने कान बताया यहां बवाल नहीं करो, ये अरबी लोग हैं। क्या? अच्छा जी, तो हमारे यहां का रज्जाक कहां जाएगा? उसको रोटी कौन देगा? उसका बच्चे को कौन पढ़ाएगा? वहां जाके कोई हिसाब किताब ले सकता है क्या? किसी रज्जाक में इतनी हिम्मत है कि वहां जाके ये कहे कि हमको कागज पत्र दिखाओ, रजिस्टर दिखाओ, कितना पैसा आ रहा है? और कहां जाए कोई कर सकता है क्या मौलाना साहब? अगर मांग दिया रजिस्टर तो अल्लाह को प्यारा हो जाएगा, उसकी जनाजे की नमाज भी नहीं होगी। क्या वहां जो बाहर खड़े रहते हैं स्त्री पुरुष बच्चे भीख मांगते हैं, मुझे वहां भारत का मुसलमान का असली रूप दिख रहा है। अंदर वालों की उनसे कोई सिंपैथी नहीं मित्र, मैं मुसलमानों के हक से बोल रहा हूं, पक्ष से बोल रहा हूं, मेरी बात पर गौर करिए। आपने 75 साल इस व्यवस्था को अवसर दिया ना, बड़ी बात कह रहा हूं मौलाना साहब, 10 साल इस नई व्यवस्था को दीजिए जो भारत की संसद तय करने जा रही है वक्फ के लिए। अगर आपको बदलाव नहीं लगे तो फिर भी संसद रहेगी। कानून है, कानूनों में तो संशोधन होता रहता है मित्र, लेकिन ये बांझ व्यवस्था कुछ नहीं दे पाई गरीब मुसलमान को। ये बांझ है व्यवस्था, ये अमीर मुसलमानों के पोषण के लिए बनी हुई है। इसने मुसलमानों के बीच में एक अघोषित जमींदारी और नवाबी किस्म का कल्चर क्रिएट कर दिया। ऐसे संपन्न लोगों के घर जाइए, आपको लगेगा नवाब के साहब के यहां आए हैं, वाजिद अली शाह के उसमें आ गए क्या? वो जलवा, वो जलाल। जो बात कौशल कांत ने कही वो बात भी महत्वपूर्ण है। देश के कुल राजस्व में लगभग 2.5% का कंट्रीब्यूशन भारत के देवालय करते हैं, हिंदू मंदिर करते हैं। छोटा कंट्रीब्यूशन नहीं है देश के बजट में, 2.5% बहुत होता है मौलाना साहब। क्या उसके बाद भी आपने किसी हिंदू को चौराहे पर बेमतलब मुंह छेड़ते देखा क्या? नहीं ना। ये देश हमारा है, सबकी जिम्मेदारी है इसके प्रति। और मैं कहूंगा ऐसी भाषा कभी नहीं आनी चाहिए कि मुसलमान को देश की सरकार पर भरोसा नहीं। क्या मुसलमान के लिए अलग सरकार बनेगी? क्या ये डाइनिंग टेबल पर रखा हुआ खाना समझ लिया कि हमको भिंडी पसंद नहीं, मेरे लिए कोफ्ते बनाओ, ऐसा समझ लिया क्या? सरकार तो एक ही रहेगी भैया जो जनता से चुन के आएगी। मौलाना साहब, सरकार ना हिंदू से चुन के आती है, ना मुसलमान से, ना क्रिश्चियन से, ना सिख से, वो भारत के नागरिक से चुन के आती है। अच्छी लगे तो प्यार से मानो और बुरी लगे तो घर में आके रो लो, फिर सड़क पे जाओ आंखें पोंछ के, क्या फिर दुख हो लगे घर आ जाओ, रो जाओ, रो के फिर वापस चले जाओ। क्या तमाशा है? मुझे सरकार पर भरोसा नहीं तो फिर कहां भरोसा है आपका? कहीं और भरोसा है क्या? कहीं पे निगाहें, कहीं पे निशाना, कहां भरोसा करते हैं आप? क्या ये देश वो दिन देखेगा कि मुसलमानों की अलग सरकार होगी, क्रिश्चियंस की अलग सरकार होगी? नहीं जी, सरकार भारत की होगी। उस छाते के नीचे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब रहेंगे। और जो भी लोग प्रचार कर रहे हैं ना वक्फ के इस बिल पर, मैं उनसे एक प्रश्न के साथ बात समाप्त करूंगा। एक पंक्ति मुझे बता दीजिएगा, बात बहस समाप्त हो जाने के बाद, तमाम माध्यम है जहां से हम लोग संपर्क में रहते हैं, जिसमें ये लिखा हो कि वक्फ की संपत्ति सरकार अब हजम कर जाएगी या वक्फ की संपत्ति में कोई सिनेमा हॉल खोल देगी। जो प्रचार हो, दुष्प्रचार किया जा रहा है। मैंने पूरा बिल पढ़ा है। वक्फ की संपत्ति वक्फ की ही रहेगी, मुसलमानों की संपत्ति मुसलमानों के लिए ही रहेगी। सिर्फ अंतर इतना है मौलाना साहब कि देश चाहता है कि गरीब मुसलमानों तक रोशनी पहुंचे। और दिल पे हाथ रख के बताइए, जिन लोगों ने दान दी होगी ये जमीन, वो भी अमीरों के लिए तो नहीं दे गए थे दान ना, गरीबों के लिए दान दे गए थे ना। तो गरीब को इसका लाभ मिलना चाहिए। अगर ये शुरुआत हुई है तो इस शुरुआत का स्वागत करिए। मुट्ठी भर जो लोग हैं, जो वक्फ से जिनको आर्थिक लाभ हुआ है और जिनके साम्राज्य बन गए, जो मुगले आजम हो गए, उनकी ओर मत देखिए, करोड़ों गरीब मुसलमान की ओर देखिए। मैं मुस्लिम नेताओं से कहूंगा। धन्यवाद।